आज हम बात करने वाले हैं RS-CIT ASSESSMENT 2। इसमें RS-CIT ASSESSMENT के सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस विद आंसर नीचे दिए गए हैं, उन्हें हम देखते हैं। सबसे पहला है हमारा वर्चुअल मेमोरी है, तो इसमें आंसर सी, अत्यंत वृहद मैन मेमोरी का भ्रम। दूसरा है लेजर प्रिंटर की गति मापी जाती है, तो लेजर प्रिंटर की गति मापी जाती है पीपीएम में, इसका मतलब होता है पेज पर मिनट। अगला क्वेश्चन अपना, खालिस्तान एक निश्चित समय अंतराल के बाद रिफ्रेश करना जरूरी है। ऑप्शन आ जाएगा डायनेमिक रैम। डायनेमिक रैम को बार बार रिफ्रेश करने की आवश्यकता होती है। अगला क्वेश्चन है हार्ड डिस्क ऊपर दोनों ओर से खालिस्तान द्वारा लेपित होती है, तो ये होती है मैग्नेटिक मेटेलिक ऑक्साइड। आंसर आ जाएगा इसका। पांचवा, इनपुट डिवाइस कौन सी है? तो इनमें इनपुट डिवाइस है, स्कैनर भी इनपुट होता है, माउस भी इनपुट होता है और जॉयस्टिक भी इनपुट होता है, तो इसका मतलब सभी इनपुट डिवाइस है। एक छोटा या बुद्धिमान उपकरण इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें सेंसर होता है। आंसर सेंसर आ जाएगा। सातवां है ओएमआर दर्शाता है। ओएमआर का पूरा नाम ऑप्टिकल मार्क रीडर होता है। आंसर अपना बी है, ऑप्टिकल मार्क रिकग्निशन। आठवां, रैम को कहा जाता है, रैम को क्या कहा जाता है? रीड या राइट मेमोरी। नौवां क्वेश्चन, कंप्यूटर के इतिहास में व्यावसायिक रूप से पहली बार पंच कार्ड का उपयोग किसने किया? तो पहली बार पंच कार्ड का उपयोग किया था डॉक्टर हरमन होलेरिथ ने। अगला, सीपीयू में कंट्रोल यूनिट का क्या कार्य है? तो इसमें होता है तार्किक संचालन करना। क्वेश्चन अगला, एक प्रिंटर की आउटपुट गुणवत्ता को मापा जाता है, यानी कि प्रिंटर जो आउटपुट देता है उसकी गुणवत्ता को मापा जाता है डॉट प्रति इंच। हम इसे डीपीआई के नाम से भी जानते हैं। ईपीरोम का उपयोग किया जाता है, ईपीरोम का उपयोग किया जाता है रोम के कंटेंट को मिटाने और पुनर्निर्माण करने के लिए।
अगला, निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर की ऑक्सिलरी सहायक या सेकेंडरी मेमोरी नहीं है? तो इसमें रैम नहीं है, बाकी सारी हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? सीपीयू के द्वारा किया जाता है। कैसे? सीपीयू पहले इनपुट लेता है फिर आउटपुट देता है, यानी कि प्रोसेसिंग करता है फिर आउटपुट देता है। अगला क्वेश्चन, हार्ड डिस्क ड्राइव खालिस्तान स्टोरेज है, तो ये नॉन वोलेटाइल स्टोरेज होता है। ये दो प्रकार के होते हैं, वोलेटाइल और नॉन वोलेटाइल। कैश मेमोरी किसके बीच बफर के रूप में कार्य करती है? तो कैश मेमोरी काम करती है रैम तथा सीपीयू के बीच में बफर का काम करती है। सत्रह क्वेश्चन, लाइट पेन क्या है? तो लाइट पेन एक ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस होता है जिसके माध्यम से हम इनपुट देते हैं। अगला क्वेश्चन, मुख्य मेमोरी में पृष्ठों की छवि या इमेज को रखने के लिए किस स्वेपिंग डिवाइस का उपयोग किया जाता है? तो उसमें पेंजिंग ड्रम का यूज हम करते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, कौन सा भाग प्रोग्राम इंस्ट्रक्शंस की व्याख्या करता है और कंट्रोल ऑपरेशन आरंभ करता है? तो इसमें कंट्रोल यूनिट के माध्यम से होता है। बीसवां क्वेश्चन, खालिस्तान कीबोर्ड अधिक कॉम्पैक्ट होते हैं, तो इसमें है लैपटॉप। इक्कीसवां, निम्न में से कौन सा इनपुट डिवाइस का वैध सेट है? तो इसमें वैध सेट क्या हो जाएगा? स्कैनर, एम आई सी आर और टच स्क्रीन, ये एक वैध सेट बनता है इनका। किसी भी कंप्यूटर का मस्तिष्क, कंप्यूटर का मस्तिष्क सीपीयू को कहा जाता है, central processing unit. Question number तेईस है, कंप्यूटर के एएलयू द्वारा आने वाला कमांड का कमांड पर प्रतिक्रिया करता है, तो इसमें है ए कंट्रोल फंक्शंस। चौबीसवां question, thermal laser inkjet printer है, ये सारे के सारे नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं। सीपीयू कार्य नहीं करता, सीपीयू क्या काम नहीं करता भाई? डेटा का स्थानांतरण सीपीयू नहीं करता है। फ्लॉपी डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क होती है ऑप्शन बी फ्लेक्सिबल स्टोरेज। सत्ताईसवां क्वेश्चन, माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग बनाने के लिए किया जा सकता है, तो माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग कंप्यूटर के लिए, डिजिटल सिस्टम के लिए या कैलकुलेटर के लिए, इन सभी के लिए माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग किया जाता है भाई।
अट्ठाईसवां क्वेश्चन, कंप्यूटर में फीड किए गए डाटा को कहा जाता है। तो कंप्यूटर में फीड किए गए डाटा को इनपुट कहा जाता है। निम्नलिखित में से किसकी मेमोरी का आकार सबसे बड़ा है? तो इसमें सबसे बड़ा होता है टेराबाइट, जिसे हम टीबी कहते हैं। तीसरा, मैन स्टोरेज को एक भी, मैन स्टोरेज को यह भी कहा जाता है। मैन स्टोरेज को हम मेमोरी भी कहते हैं। इकतीसवां है, निम्नलिखित में से कौन सा ईमेल के लिए एक वैध प्रोटोकॉल है? तो इसके लिए एक वैध प्रोटोकॉल है S M T P. Khalistan bit बराबर एक बाइट, तो आठ बिट बराबर एक बाइट होता है। इंकजेट है, इंकजेट एक प्रिंटर होता है। कौन सी इकाई अस्थायी रूप से डेटा रखती है? तो इसमें अस्थायी रूप से प्राइमरी मेमोरी यूनिट रखती है। ये हमारा RS-CIT ASSESSMENT second के मोस्ट क्वेश्चन आंसर थे। Thank you दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें।